हेलो एव्रीवन वेलकम तो आईक्यू सुडियो में डिसकस करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक इस हाव आहूम किंग्डम डिपीटेड माइटी मुगल एंपायर अहूम किंग्डम वेरी इंपॉर्टन टॉपिक फॉर यो एपीएसी इग्जामिनेशन एज वेल एपीएसी अहूम किंग्डम अब हमने हिस्ट्री की किताबों में मौरियन एंपायर गुपता किंग्डम मुगल्स दिल्ली सल्तनत इन सभी के बारे में काफी जादा पढ़ा ह है बट अहूम जो की काफी इंपॉर्टन किंग्डम है नौर्थीस की हमें जादा तर कहीं न कहीं इस किंग्डम को नेगलेक्ट किया गया है हिस्टी में तो हम समझने की कोशिश करेंगे इस सेशन में क्यों अहूम किंग्डम इतनी जादा इंपॉर्टन है नौर्थीस के especially Assam as well as we will try to understand how they have defeated mighty Mughal Empire clear so let's start with the topic a home dynasty clear a home dynasty who defeated mighty army of Aurangzeb even if they were outnumbered ab ye dynasty kaise bani kaha se aya ye log so we need to understand this thing now if you see the geography of Assam Assam region the most important river is Brahmaputra Brahmaputra fertile plains fertile lands then its connectivity with Indochina land Indochina land means Myanmar Laos Cambodia Thailand very important region since ancient time clear so there was a prince abe a prince hua kertethe jinka naam tha chaolung sukhapa aur ye Myanmar se aya inna inki eek jaghae thii Myanmar me jis ko kaha jata tha maolung ye apni wife or children और अपने nobles officers के साथ आये 1215 A.D. में और यहीं से शुरुआत होती है main a home kingdom की जो की sir Edward Gatt ने अपनी किताब में लिखा भी है clear and then अब यह जो a home ruler थे main important chaolong sukhapa यह याद रखिएगा कहां पर settle हुए चराई दियो अपर आसाम में then यह और इनके लोग धीरे धीरे Brahmaputra valley में settle होना शुरू हुए in 1235 A.D. और finally चराई दियो अपर आसाम जो है वो a home kingdom के control में आ गया sukhapa ने establish किया पहले small principality small territory चराई दियो में और धीरे धीरे expansion करना शुरू किया a home kingdom का clear तो अब instead of fighting wars अब a home kingdom आने से पहले आसाम रीजन जो था वहाँ पे बहुत सारे tribals हुआ करते थे tribals के अपने अपने clan अपने अपने chief होते हैं so instead of fighting war with local chief and vessels धीरे धीरे इन्हों ने वहाँ के local tribes के साथ दोष्टी बढ़ाना शुरू की और तब आप देखेंगे उस समय के जो main लोग हुआ करते थे बराही and maran peoples अब धीरे धीरे जो technology थी सुखापा की और उनके लोग जो Myanmar region से ले के आये थे वो technology उन्होंने असम के लोगों के साथ वहाँ के local peoples के साथ share करना शुरू किया and ये technology थी क्या ये technology थी wet rice cultivation with increased agriculture output of the region अब प्रमकुत्रा river is there जिसकी वज़े से agriculture output और जाधा बढ़ने लगा समझ में आ रहे है इसलिए agriculture क्या है इंडिया की backbone है इंडिया economy का backbone है agriculture तो धीरे धीरे आप देखेंगे a home का जो way of life था quality थी धीरे धीरे उसमें बाकी और regions भी आने लगे for example बराही जिसकी वज़े से अब आप देखेंगे 13th century से धीरे धीरे हमें पदा चलेगा धीरे धीरे a homes जो होंगे वो increase होने लगे और धीरे धीरे अपनी position को increase करने के लिए सुखापा ने क्या किया असमीज history में बहुत सारी चीजे और अरफिक चाओ लूंग associate with me now चाओ means great and lung means also great तो समय उन्होंने अपनी military power का use किया और धीरे धीरे जो वहां की local people से new communities थी उनको annex करना शुरू किया अब असम के original लोग कौन कौन से भुयान है जो कि उस समय के landlord हुआ करते थे फ्यूडल लॉड हुआ करते थे वहां के एंद इसी तरीके से धीरे धीरे अहोम्स ने उनकी power को absorb करना शुरू किया और अहोम kingdom धीरे धीरे बढ़ने लगी बहुत सारे local tribes जो थे उन्होंने join किया अहोम kingdom को और अहोम kingdom एक multi, ethnic और inclusive kingdom बन गई थी सुखापा ने फिर उसके बाद अपनी power को consolidate किया culture और religion को भी assimilate किया different communities के और बहुत सारे tribes है like सुतियाज, मुरान, कचारीज, अपनी kingdom में इन सभी को उन्होंने assimilate किया और उनके साथ एक अच्छे relations बनाना शुरू किया इसी लिए सुखापा को क्या कहा जाता है सुखापा को कहा जाता है architect of greater assam जिसका सपना बहुत बढ़ा था greater assam देन सुखापा की death हो जाती है 1268 AD में बट सुखापा एक ground work करके चले गए थे assam मतलब ahome kingdom को एक sovereign kingdom बना कर गएते मतलब base जो है ahome kingdom का वो किसने तयार किया सुखापान clear अब ahomes के बारे में थोड़ा हम समझेंगे ahomes ने इतनी बड़ी kingdom कैसे बनाई because इन्होंने नई state बनाई जो उस region के जो assam region के पुराना political system हुआ करता वहां के जो land lodge हुआ करते थे जिनको भुयांस कहा जाता था उन सभी को suppress किया और धीरे धीरे kingdom को expand करना शुरू किया ahome state dependent upon forced labor अब ahome state depend था किस पर forced labor पे those force to work for the state अब जो याद रखेगा जो काम करवाते थे इस state के लिए उनको pipe कहा जाता था ahome society जो थी वो divide थी different clans और clans को खेल भी कहा जाता है अब यह जो clans होते थे खेल होते थे यह control करते थे बहुत सारे villages को ahomes अपने tribal gods को worship करते थे बट उन्होंने कभी भी अपने language, religion, rituals को Assam की communities पर impose करने की उतनी जादा कोशिश नहीं करी उन्होंने accept किया Hindu religion को और Assamese language को इसलिए ahome kingdom Assamese history में काफी जादा important है now however ahome kings they did not completely give up their traditional belief जब उन्होंने Hinduism को adopt किया बट उनके जो पुराने रीती रिवास belief से उनको उन्होंने पूरी तरीके से छोड़ा नहीं था ahome की जो society थी काफी जादा sophisticated थी different poets, scholars इन सभी को land grant दिया जाता था which is a part of feudalism समझ में आ रहा है? feudalism तब होगा जब position hereditary होगी और धीरे धीरे आप देखेंगे जो Sanskrit works होंगे translate हुए local languages में तब आप देखेंगे historical work जो सबसे important है that is बुरंजीज ये भी लिखा गया और ये first है ahome language में और उसके बाद asamese language में बुरंजीज को लिखा गया now most of सुकपाज people were men और अब सुकपाज people जो थे जो वहाँ से Myanmar से आयते वो ज़ादा तर men थे और धीरे धीरे उन लोगों ने local tribal women के साथ marriage alliance की और धीरे धीरे वो settle हो गए धीरे धीरे वो part बन गए asam communities का अब जब ahomes आये inter marriage भी काफी जादा increase हुआ जिसकी वज़े से जो culture था tradition था वो पूरी तरीके से assimilate हो रहा था अब ahomes जो थे अपने tribal gods को worship करते थे बट उन्होंने कभी भी अपने rituals अपने language अपने traditions को tribal communities जो थे asam की उन पर impose करने की कोशिश नहीं की और धीरे धीरे आप देखेंगे ahome kingdom ने बाद में हिंदू religion को adopt किया और बहुत सारे हिंदू temples बनवाए मुगल्स की तरह नहीं जो उन्होंने destroy किये हो temples ahome का काफी important याद रखेगा contribution है इंडिया के heritage और उन्होंने impose किये languages में तो आप देखेंगे धीरे-धीरे since speakers of their previous language got lesser in numbers assamese replaced the kingdom और धीरे-धीरे assamese जो होगी वो main language हो जाएगी kingdom की now why a home are important अब significance क्या we need to understand सुखापा उन्होंने successfully different communities और tribal population को assimilate कर लिया था home kingdom उन्होंने develop किये काफी friendly relations वहाँ की local tribal communities के साथ especially सुतियाज, मुरांज and कचारीज और धीरे-धीरे आप देखेंगे उनको कहा जाने लगा सुखापा को architect of borasome, borasome means greater asome because उन्होंने power को consolidate किया culture, religion, पूरे region में assimilate किया और उन्होंने जो diverse people है different, different tribal population है asome में उन सभी को manage किया बहुत यच्छे से ये योगदान है home kingdom का सबच में आ रहा है so इसी लिए asome celebrate करता है asome दिवस हर second December को हर साल और ये किसले celebrate किया जाता है सुखापा और उनके rule को commemorate करने के लिए now during his reign याद रखेगा during his reign a home dynasty जिसका time period है around six centuries तक ये dynasties थी और धीरे धीरे British India में याद रखेगा 1826 में a home kingdom को annex किया that means asome region को annex किया और एक ऐसी society बनाई जो की art, agriculture, engineering, robust economy के लिए जानी जाती थी poets, scholars इन सभी को काफी जादा praise किया जाता है, honor किया जाता है, उन्हें काफी जादा land grants भी दिया गया था and ancient works जो हुआ करते थे Sanskrit में वो धीरे धीरे local language में translate किये जाने लगे so अब a home kingdom की अगर आप location देखेंगे असाम region की तो उस समय अफगान ruler से काफी जादा attack होते थे Turk से भी काफी जादा attack होते थे, clear, then Indo-China land, so a home kingdom हमेशा regular attack में होती थी Turkic and Afghan ruler of Bengal but successfully a home kingdom ने resist किया उनके advances को and they even expanded westward to include territory around Karatoya river, बहुत important river है, clear so the home kingdom would see its first major engagement against an imperial power in the form of Mughal empire in 1600, 15 और पहली बार a home kingdom के ने जो याद रखिएगा पहली बार जो engagement थी Mughal empire के खिला वो शुरुआत होती है 1615 से, अब हम बात करेंगे Mughal expedition की now 17th century में याद रखिएगा जो expansionist Mughal empire थी, उन्हें ब्रहंपुत्रा river की strategic importance के बारे में समझ में आ गया अब एक चीज याद रखिएगा कि war हमेशा strategic importance के लिए ही होते हैं, समझ में आ रहा है और war में सबसे important चीज क्या होती है economy, so Mughals को realize हुआ ब्रहंपुत्रा river की strategic importance, important fertile, याद रखिएगा fertile lands, समझ में आ रहा है so when Aurangzeb ascended the throne, जब Aurangzeb याद रखिएगा शेहनशा बनते हैं इस बेश के, then Aurangzeb ने अपने एक मुगल जनरल मीर जुमला को ढाका से order दिया कि आप जाएं और आसाम को capture करें 1661 AD में मीर जुमला अपने साथ काफी बड़ी आर्मी लेके गए और उन्होंने capture किया उनकी capital गरगाओं को समझ में आ रहा है, उन्होंने हरा दिया था किसको? अहोम्स को then उसके बाद आप देखेंगे अहोम किंग जो थे जैधवज सिंगा, he was forced to agree for a humiliating treaty तब इनसे treaty sign करवाई मीर जुमला ने और जिसकी वज़े से अहोम्स को अपनी कुछ territories देनी पड़ गई थी मुगल्स को गोहाटी से लेकर मानस रिवर तक और काफी सारा पैसा भी दिया गया था मुगल्स को अब याद रखें जैधवज सिंगा के बाद उनके जो successor आते हैं चक्रधवज सिंगा अब इनका एक ही में एम था कि जो मुगल्स को territories दी गई हैं वो मुगल्स से territories वापिस ली जानी चाहिए और उन्होंने बहुत ही इमपॉर्टन कमांडर चीफ को अपॉइंट किया जिनका नाम था लचित बोर्पुकान बहुत इमपॉर्टन परसनेलिटी है असम रीजन एंड नेवेंबर 1667 अहोम आर्मी किसके कमांड में थी लचित बोर फुकान के इन्होंने अटेक किया और सक्सेस्फुली मुगल्स को हरा दिया था और फिर से री कैप्चर किया गोहाटी रीजिन को और जब औरंग जेब को इस न्यूस के बारे में पता चलता है कि वो अहोम से हार गए हैं डिसेंबर 1667 में तब याद रखिएगा औरंग जेब जो है अपनी एक स्ट्रॉंग आर्मी भेजता है ताकि कोहाटी को वापिस लिया जाए अहोम से और जब आप देखेंगे कि औरंग जेब की जो आर्मी थी वो रंग मती पहुसती है फेबरी 1669 में लचित बोर्फुकान को इसके बारे में पता चलता है और लचित बोर्फुकान काउंटर स्ट्राइक की पूरी अच्छे से त्यारी करते हैं इनके जो आर्मी टैक्टिक्स थे, मिलिटरी टैक्टिक्स थे वो काफी अच्छे थे गुरिला वार्फेर में काफी जाधा याद रिखेगा गुरिला वार्फेर का बहुत ही important significance है इन वार में अब एक चीज़ याद रखेगा आपको समझ में आएगा कि मुगल्स क्यों हारे मुगल्स ने अभी तक जितने भी वार लड़े थे वो फर्टाइल प्लेंज प्लेंज एरिया में नौर्थ इंडिया के एंपरर थे मुगल्स तो इन्हें हिली एरियास के बारे में बिल्कुल भी जादा नौलेज नहीं थी तो धीरे धीरे आप देखेंगे लचित बोर फुकान की जो आर्मी थी स्टार्टेड रीन फोर्सिंग गोहाटी डिफेंस बाइ कंस्ट्रक्टिंग वाल्स और तब लचित बोर फुकान ने वाल्स बनवाना शुरू किये और जिसकी वज़े से मुगल के अगेस्ट में ये लड़ पाये थे अहोम्स ने यूटिलाइज किया हिली टेरेंस जो हैं गोहाटी के और जिसकी वज़े से गोहाटी को सेफ रखा जा सके ये मिलिटरी टैक्टिक्स थी किसकी लचित बोर फुकान की 1669 मुगल रीज़ अप टू मानस रिवर विजट्स आर्मी जिसमें 35,000 इंफैंट्री, 18,000 कैवलरी एंड 2,000 आर्चर्ज हुआ करते थे अलोंग विट 40 शिप्स अब शार्प होम आर्मी जो थी इन्होंने चूज किया हिली एरिया गोहाटी का अपना बैटल ग्राउंड क्योंकि ये गुरिल्ला वार्फियर में काफी जादा मास्टर थे इन्होंने कभी भी ओपन फील्ड का सहरा नहीं लिया क्योंकि मुगल्स हमेशा ओपन फील्ड में लड़ते थे sufficient mobility in absence of open field to reach a home kingdom तब एक ही option था मुगल्स के पास की ब्रह्म पुत्रा रिवर के थुरू पास किया जाए ब्रह्म पुत्रा एट सराइगाड वाज एट इट्स नेरोएस वहाँ पर ब्रह्म पुत्रा रिवर काफी नेरो है अराउंड वन किलोमीटर विथ है बस and ideal defense था ये homes के लिए हमेशा से वो यहाँ पर अब ये उनका region है geography उनकी है तो उन्हें एक एक geography के बारे में पता थी clear so जब मुगल्स ने देखा कि गुहाटी capture करना अब impossible है now they were forced to use their navy और यही weakest point था मुगल्स का जो उन्होंने navy का use किया सराइगाड एरिया में जो कि उस एरिया के master कौन थे now so आप देखेंगे after strategic retreat it was Lachit Borfukhans clarion called to all his soldiers with fine strategy और एक बहुत ही अच्छी strategy बनाई Borfukhans ने और जिसकी वज़े से अहोम्स ने बहुत ही अच्छी defeat दी मुगल्स को और कहा जाता है ultimately अहोम्स defeated mighty मुगल्स in 1671 और धीरे धीरे मुगल्स का जो प्रसंसा पूरी तरीके से खतम हो गया 1682 में अब letter अहोम रूलर्स की अगर हम बात करें letter the last set of अहोम रूलर्स जो की तुम खुंगिया kings towards end of 17th century ये पावर में आते हैं और इनका जो rule है काफी सारे इनके advancements है art construction में बट इनके latter part of a home kingdom में आप देखेंगे internal conflict शुरू हो गया था अब internal conflict की वज़े से जो इतनी strong a home kingdom थी वो धीरे धीरे उसका foundation कमजोर होने लगा तब आप देखेंगे during the latter part of their rule which was marked by Moa Moria Rebellion Moa Moria Rebellion means जिनके rebels को British soldiers ने हरा दिया था and it failed to end the conflict so the kingdom was further weakened by internal strife and depopulation due to emigration और धीरे धीरे आप देखेंगे कि Burmese tribe जो होंगे वो invade करना शुरू करेंगे and जब Burmese tribe invade करना शुरू करेंगे तब हम देखेंगे कि in the end in 1826 treaty of Yandabu ये sign की गी और जिसमें a home kingdom पूरी तरीके से British empire के control में आ गई थी क्योंकि आसाम को खत्रा था किस से Burmese tribe से तो ये जो time period है अब basic history है कैस time period की now try to understand एक ruler थे कमलेशवर सिंगा 1795 तो 1811 और इनके बाद एक ruler आये चंद्रकान सिंगा 1811 से 1818 के बीच में अब ये जो दो ruler है अब इस time period में royal court में आप देखेंगे धीरे धीरे polarization शुरू हुआ different different groups बन गए थे basically याद रखिए कि home kingdoms में latter part of 19th century में conflict शुरू हो गया royal kings and his officers that means prime minister जो हुआ करते so during the time of चंद्रकान सिंगा जिनका time period है 1811 से 1818 court जो था home court पूरी तरीके से दो blocks में divide हो गया था अब kings और जो royal family के members थे वो एक side पर थे दूसरी तरफ थे पूर नंदा बरा गोहीन जो की prime minister थे और उनके support थे दूसरी side पर तो एक तरफ royal family दूसरी तरफ प्राइम मिनिस्टर और उनके supporters being unable to control the activities of पूरा नंदा बरा गोहीन royal camp ने क्या किया तो अब जब यह जो royal family थी अहों की चंदरकान सिंगा की जब यह अपने prime minister को control नहीं कर पा रहे थे तब यह जो चंदरकान सिंगा थे अहों kingdom के तब इन्होंने मदद मांगी किस से Burmese monarch से कि आप कृपयागर के हमारे यहां force भेजिए to dispatch a force to Assam अब याद रखिए diplomacy में कभी भी कोई चीज बिना कुछ लिए या कुछ दिए कभी भी नहीं होती तो 1817 में Burmese appeared on the scene in the political history of Assam और Burmese ने क्या किया दे installed राजा चंदरकान सिंगा जो थे यह puppet ruler हो गए धीरे धीरे क्योंकि यह Burmese monarch से क्या लेते थे help लेते थे जिसकी वज़े से यह puppet ruler हो गए थे Burmese के और धीरे धीरे आप देखेंगे चंदरकान सिंगा अब यह जो प्राइम मिनिस्टर का rival group था इन्होंने धीरे धीरे चंदरकानता को हटा दिया और पुरंदर सिंगा याद रखे किंग बन जाएंगे जो प्राइम मिनिस्टर family के जो प्राइम मिनिस्टर के supporters है जो प्राइम मिनिस्टर है समझ में आ रहा है तब आप देखेंगे तब पुरंदर सिंगा who raised to the throne so when this development came to knowledge of Burmese King और जैसे ही ये Burmese King को पता चला कि उनका जो पपेट रूलर है जिसने help ली थी उनसे चंदरकान सिंगा उसको हटा दिया गया है तुरंद Burmese King ने याद रखियेगा आर्मी को dispatch किया and तब Burmese King की आर्मी एंटर करती है आसम रीजन में 1800, 18 में so with the intervention of Burmese अब जैसे ही Burmese ने intervention किया आसम वाज प्लेज अंडर चंदरकान सिंगा वैसे ही तुरंद Burmese के जो पपेट रूलर थे चंदरकान सिंगा याद रखियेगा इनको king बनाया गया और तभी से ये पपेट रूलर हो गए पूरी तरीके से Burmese kingdom के अब Burmese ने धीरे धीरे अब क्योंकि Burmese ने help की आर्मी के दूँ तो चंदरकान सिंगा याद रखियेगा पपेट रूलर थे तो Burmese ने क्या शुरू किया rain of terror it was in this context तो जब Burmese kingdom ने असम के लोगों को मारना शुरू किया इस context में आप देखेंगे Britishers ने intervene किया असम रीजन में and this resulted into treaty of Yandabu 1826 so while British intervention it saved असम रीजन otherwise असम रीजन पूरी तरीके से Burmese province में convert हो जाता Britishers ने save किया and it made Assam a slave under British rule so ये जो treaty है Yandabu it was signed on 26th January 1826 और ये treaty ही एक turning point है political history असम का समझ में आ रहा है तो जो Burmese king था king of Ava उसने surrender किया Assam पर से अपने सारे claims को and 27 neighboring states of कचार Jayantya, Manipur ये सारे ही states किसको दे दिये Burmese king ने British government को clear तो ये थी Assam की ये थी Ahomes की political history तो इसमें जो सबसे important figure है that is लचक बोर्फुकार जो की APST में काफी जादा questions आते हैं now we need to understand the economy of a home kingdom or we can say economic model of a home kingdom अब economy जो थी a home kingdom की it was based on around pike system अब pike system में क्या होता है कि जो adult males जो होंगे ये pikes होंगे और ये अपनी service प्रोवाइड करेंगे स्टेट को और इसके बदले में इनको एक land दी जाएगी और ये king के लिए military form करेंगे pike को होंगे? males होंगे, adult males इनको एक land देगा king और ये king के लिए क्या करेंगे? military provide करेंगे then economy में आप दिखेंगे coinage system सबसे पहले introduced किया गया 16th century में by king although the pike system was still in effect pike system was there तो पहले land grant system था land grant system के साथ साथ coinage system भी आया ahom region में so during ahom expansion into mughal areas revenue system it came across were adapted into fold accordingly so दीरे दीरे आप देखेंगे ahom expansion जब हुआ ahom expansion into mughal areas revenue system जो था वो धीरे धीरे आप देखेंगे वो भी adapt होने लगा different different याद रखेगा strategies के साथ समझ में आ रहा है इसलिए ahom kingdom काफी ज़ादा important है now we need to understand the administration of ahom kingdoms अब ahom kingdoms के administration में काफी सारे important people है for example swarga diyo अब ये swarga diyo याद रखेगा kingdom kingdom किसके द्वारा rule की जाएगी एक king होगा और king को कहा जाता था swarga diyo समझ में आ रहा है और वो याद रखेगा same linear से होगा मतलब सुखापा जो की first king थे उन्ही के successors होंगे swarga diyo तो धीरे धीरे आप देखेंगे succession जो होगा generally primogeniture होगा बढ़ धीरे धीरे आप देखेंगे जो दूसरे descendant होंगे सुखापा के वो भी elect होना शुरू हो जाएंगे throne पर जिनको great gohens कहा जाता था great gohens कौन है जो permanent hereditary ministers होंगे state के समझ में आ रहा है then king के बाद होंगे royal officers उनके kingdom में so two royal offices were added under the reign of प्रताप सिंगा दो royal officers को add किया गया प्रताप सिंगा के time period में कौन थे दो royal officers एक थे बोर बारू दूसरे थे बोर फुकान बोर बारू कौन होंगे बोर बारू was military and judicial head बोर फुकान कौन होंगे commander in chief military commander लचिक बोर फुकान कौन है बोर फुकान military commander है और दूसरे officer होंगे बोर बारू जो कि military और judicial head होंगे सबढ़ में आ रहा है तो बोर फुकान was a military commander who acted as a viceroy of स्वरगादियोज territories in west region सबढ़ में आ रहा है और सबसे famous कौन से थे viceroy Lachit बोर फुकान then another officer पत्रमंत्री अब पत्रमंत्री का मतलब क्या है five positions होंगी जिनकी काफी ज्यादा importance होगी जिनको कहा जाता था council of minister पाच minister होंगे otherwise council of ministers को कहा जाता था पत्रमंत्री तो five group of council जो five council of ministers होंगे उनको कहा जाएगा पत्रमंत्री इनका काम क्या होता था they advise the king on important matters of the state then pike official सबसे important अब याद रखेगा every common subject was a pike और चार pike आपस में मिलके याद रखेगा एक goat बनाते थे अब now try to understand at any time of the year one of the pike in the goat rendered direct service to the king इन चार pike में से कोई भी एक pike direct service देगा king को और बाकी याद रखेगा as the others in his goat tended to his field तो ये जो 5 से they were organized into 4 member groups जिसको कहा जाता था goat goat is the name of the group अब ये goat जो होगा each goat had to send one member by rotation for public work तो हर चार member के group को उन में से एक member जाएगा public work के लिए मान लीजे कोई एक member absent है वो नहीं है अगर तो दूसरा member जो होगा वो ध्यान लखेगा land और family का समझ में आ रहे हैं और जब भी war होगा war के समय में pike जो होंगे वो form करेंगे militia military को clear तो ये था याद रखेगा a home kingdom के administration के बारे में बारे में and the last capital of a home kingdom was जोरहत which was the last capital of a home we need to understand हो इस lesson में हमने काफी सारी चीजें समझी तो इस session में हमने काफी सारी चीजें समनी यह वर एक्वार यह लोग इन चीफ, in a home kingdom, second thing, how a home or how a home kingdom came into the control of British, clear, तो सबसे important चीज़ जो हमें इस सेशन में समझ में आती है, a home or you can say Assam region, important क्यों है, because of Brahmaputra river, Brahmaputra river, then connectivity to Indochina land, then fertile region, because of Brahmaputra, fertile region, then important for trade and commerce, important for trade and commerce, clear, so this is the strategic importance of Assam as well as a home kingdom, समझ में आ रहा है, so इस सेशन में आज हमने डिसकस किया पूरे a home kingdom के बारे में और क्यों मुगल्स हार गहते, ये सारे ही चीज़ें, ये सारे ही जो reasons हैं हमने इसमें डिसकस किये, so I hope ये वीडियो आपके लिए काफी जादा important रहेगा, APSE examination के लिए, वीडियो को जादा से जादा share करिए, subscribe करिए, हमारे official telegram channel और YouTube channel को, और इस session के PDF को download करने के लिए, आप join कर सकते हैं हमारे telegram channels को, thank you, thank you so much.